के जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने सी जी पी टी का एग्ज़ाम दिया है, C G P P H T का, सी जी पी पी टी का एग्ज़ाम दिया है, उनका फर्स्ट राउंड का काउंसलिंग, सेकंड राउंड का काउंसलिंग और थर्ड राउंड का काउंसलिंग जो है आठ नवंबर से ग्यारह नवंबर तक जो है थर्ड राउंड का काउंसलिंग होगा। और किसी का अगर मान के चले कि फर्स्ट राउंड का काउंसलिंग हुआ, सेकंड राउंड का काउंसलिंग हुआ और थर्ड राउंड के काउंसलिंग में भी उनका नाम नहीं आया, उनको कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं हुआ, तो क्या चौथे राउंड का काउंसलिंग हो सकता है? तो मैं आपको बता दूं कि थर्ड राउंड का काउंसलिंग जो है आठ नवंबर से ग्यारह नवंबर तक जो है चलेगा। और आपका कॉलेज जो है जिनका अगर अच्छा मार्क्स या रैंक है उनका सिलेक्शन जो है चौदह नवंबर को पता चल जाएगा कि चौदह नवंबर को उनको सीट जो है अलॉटमेंट हो जाएगा शाम चार बजे से। उसके बाद जो है पंद्रह से सोलह नवंबर तक जो है आपका एडमिशन प्रोसेस होगा। वही बात करें आपका सत्रह नवंबर को, तो सत्रह नवंबर को सुबह ग्यारह बजे पता चल जाएगा रिक्त सीटों के बारे में जानकारी। अगर जैसे कि पी पीटी के लिए बहुत से सीट खाली हैं थर्ड राउंड के काउंसलिंग के लिए, अगर पीटी के पूरा का पूरा सीट अगर फुल नहीं होता थर्ड राउंड के काउंसलिंग में, तो आपका जो है पीटी का फोर्थ राउंड का काउंसलिंग हो सकता है, जो कि हमको सत्रह नवंबर तक पता चल जाएगा। और वहीं बात करें P P H T B pharm D pharm के लिए, तो बी फार्म के लिए एक हज़ार नौ सीटें हैं और डी फार्म के लिए जो है चार सौ इक्यासी सीटें हैं। अगर थर्ड राउंड के काउंसलिंग में चार सौ इक्यासी सीटें फुल हो जाता है तो फोर्थ राउंड का काउंसलिंग B pharm D pharm का नहीं होगा। और यदि चार सौ सीटें थर्ड राउंड के काउंसलिंग में फुल हो जाता है और इक्यासी सीटें बच जाता है तो आपका फोर्थ राउंड का काउंसलिंग होगा। वही बात करें बी फार्म का, तो बी फार्म में एक हज़ार नौ सीटें हैं। अगर एक हज़ार नौ सीटें में अगर एक हज़ार सीट भी फुल होगा, नौ सीटें बच गए, फिर भी आपका फोर्थ राउंड का काउंसलिंग होगा। पीपीटी की बात करें तो पीपीटी में लगभग चार सौ से पाँच सौ सीटें ही हैं, ज़्यादा सीटें खाली नहीं हैं पीपीटी के लिए। तो पीपीटी का अगर उसमें भी अगर बच जाता है कोई भी सीट तो आपका फोर्थ राउंड का काउंसलिंग होगा। तो ये मान के चलिए कि आपका जिन जिन स्टूडेंट का अगर नाम जो है फर्स्ट राउंड के काउंसलिंग में, सेकंड राउंड के काउंसलिंग में और थर्ड राउंड के काउंसलिंग में उनका सिलेक्शन नहीं हुआ, उनको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है, ना ही कोई गवर्नमेंट कॉलेज और ना ही कोई प्राइवेट कॉलेज, तो उन स्टूडेंटों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि चौथे राउंड का काउंसलिंग आपका हो सकता है और चौथे राउंड में आपका जो है सिलेक्शन हो जाएगा और आपको कॉलेज मिल जाएगा। वही बात करें कि कितने रैंक में चौथे राउंड के काउंसलिंग में आपका सिलेक्शन हो जाएगा, तो लगभग मान के चलिए मैं एक एक करके बता देता हूँ। पीटी के से स्टार्ट करता हूँ, तो जिनका जनरल कैटेगरी का मान के चलिए सिक्सटी से सिक्सटी फाइव के बीच में जिनका मार्क्स होगा उनका जनरल कैटेगरी के लिए। वही बात करो बीसी के लिए, तो बीसी के लिए जो है पचपन से साठ, और जो एससी कैटेगरी के हैं उनका यदि पचास से पचपन के बीच में होगा तो एससी वालों का हो जाएगा। और एसटी की बात करें तो आपका वहीं अड़तालीस से अगर पचपन के बीच में होगा एसटी कैटेगरी के तो उनका जो है हो जाएगा चौथे राउंड के काउंसलिंग में, अगर चौथे राउंड का काउंसलिंग होता है तब। वही बात करें P P H T B pharm D pharm के लिए तो जनरल कैटेगरी के लिए वहीं सिक्सटी फाइव से सेवेंटी के बीच में, और जो ओबीसी कैटेगरी के हों उनके सिक्सटी से सिक्सटी फाइव, और जो एससी कैटेगरी के हैं उनका जो है पचपन से साठ के बीच में, और एसटी कैटेगरी के बात करें तो आपका जो है पचास से पचपन के बीच में यदि आपका है तो आपका जो है बी फार्म या डी फार्म में सिलेक्शन हो जाएगा जब फोर्थ राउंड का काउंसलिंग होगा। वही बात करें पीपीटी का तो पीपीटी का भी इतना मान के चलिए सिक्सटी से सिक्सटी फाइव जनरल और पचपन से साठ जो है ओबीसी और पचास से पचपन जो है एससी और एसटी का जो है पैंतालीस से पचास के बीच में होगा तो आपका जो है पीपीटी प्री पॉलिटेक्निक टेस्ट में आपका सिलेक्शन हो जाएगा अगर फोर्थ राउंड का काउंसलिंग होता है तब। तो आप बस आ, हम लोग आशा कर सकते हैं, होप कर सकते हैं कि फोर्थ राउंड का काउंसलिंग हो, ताकि जिन स्टूडेंट का अगर सिलेक्शन नहीं हुआ तो उन स्टूडेंट का जो है चौथे राउंड के काउंसलिंग में सिलेक्शन हो जाए और उनका भी फ्यूचर ब्राइट हो सके और उनको भी कॉलेज अच्छे से मिल सके। और उनको भी, उनका भी एक सपना था कि मैं पीईटी करूँ, इंजीनियरिंग करूँ, बी फार्मेसी, डी फार्मेसी करूँ, मेडिकल में जाऊँ, टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में जाऊँ। तो जितने भी स्टूडेंट का एक सपना था कि मैं ये सब चीज़ें जो करना चाहता हूँ, मुझे कॉलेज नहीं मिला तो चौथे राउंड का काउंसलिंग हो जाए और मेरा सिलेक्शन हो जाए। तो चौथे राउंड के काउंसलिंग के लिए आप तैयार रहिए। सत्रह नवंबर को अपडेट आ जाएगा कि आपका जो है काउंसलिंग होगा या नहीं होगा और आपको कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो इसी तरह की सभी जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर देना। जब आप बेल नोटिफिकेशन को ऑन करते हैं तब जब मैं वीडियो अपलोड करता हूँ तो आपके पास एक नोटिफिकेशन जाता है, जिससे आपको सही टाइम पर आपको जानकारी मिल जाएगा। और अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं और अपना जो भी आपका कोई कमेंट्स आपको कुछ पूछना रहता है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और फोर्थ राउंड का काउंसलिंग होगा या नहीं होगा ये सत्रह नवंबर को पता चल जाएगा। So thank you.